डाउट्रेट पर होगा अब आपके सारे फिसिक्स के देशिन माच जाउट्स का सफाया बस अपने फोन से कुछिन की फोटो खीचो अपकर और तुरंच वीडियो सिलुशन पाउग डाउट्रेट आप अभी या फिर वाच्छाप कीजिए अपने डाउट्स आप चार्सो चा हम उनिषन विट पर्टिकल टूनिंग फ़ॉर तो का रहा है कि कोया हमारा यहा पर जो स्ट्रिंग मेरा रह इवाइब करें कि अपने किसमें 10 litter हर्मोनिक मेल ओके और उसके साथ क्या है unison है कि इसके साथ एक tuning for के साथ unison मतलब क्या होता है resonance में है ओके when a beaker containing water कर रहा है कि जब एक water containing beater को क्या कर रहे है block को उसमें पूरी तरीके से डुपा दे रहे है तो string जो vibrate कर रही है वो किसमें 11th harmonic में ठीक है जब ऐसा हम कर रहे है तो किसमें vibrate करी है 11th harmonic में तो हमें find करना है कि इस material की density क्या है यह जो हमारा block है इसकी density क्या होगी यह हमें क्या करना है find करना है density of the material of the block ओके यह हमें find करना है तो let's do this इसको solve कर लेते हैं तो हमारे पास जो block है block का जो weight होगा वो क्या होगा downward होगा mg और tension क्या होगा, उपर होगा तो first case में हमारा t is equal to क्या आ जाएगा mg और इसको हम क्या लिख सकते है row of block into volume of block into g यह हम लिख सकते हैं tension की value अब हमारे पास उसने बोला है कि जब कोई water नहीं है तो उसके लिए हमारे जो frequency की value आएगी वो क्या आएगी 10 by 2L under root में t by mu, okay, mu क्या है हमारा mass per unit length है string का, तो हम g की, जो t की value उसको put कर देते हैं, तो यह क्या जागा 10 by 2L under root में rho vg upon mu, okay, यह value हमारे पास क्या है given है, यह हमारे equation number one हो गया, अब जब उसको water में dip कर दे रहे हैं, तो condition थोड़ी सी क्या हो जाएगी, change हो जाएगी, okay, तो हम उसको भी figure से समझा लेते हैं, तो यहाँ पर हमने क्या कि इसको draw कर लिया, ठीक है, यह हमारा beaker हो गया इसमें पूरा क्या है, यह भरा हुआ है, और अब हमारा block क्या है, something इस तरीके से है, तो जब हमारा block completely dip रहेगा, डुबा हुआ रहेगा, तो इस पर weight क्या होगा, mg, downward, और buoyancy force क्या लगेगा, tension तो उपर ही लगेगा, और एक force force लगेगा कौन सा, buoyancy force, ठीक है, तो इसके लिए हमारा condition क्या हो जाएगा, अगर हम इसके लिए देखें, तो tension की जो value होगी, t equals to क्या होगी, mg minus fb, ओके, यह condition होगी है हमारे पास, अब यहां से इसको फिर से क्या कर लेते हैं, change कर लेते हैं, तो block के लिए क्या होगा, mg की value, same होगी, rho, v, g, और water के लिए हमारा जो buoyancy force होगा, यहां पर क्या होगा, water में dip किया गए, तो यह rho of water, volume तो same रहेगा, क्योंकि पूरा dip किया गया है, यह, तो अगर यहां से कॉमा ले ले तो t की value क्या जाएगी, rho minus rho w, v, g, ओके, यह value आ जाएगी हमारे पास, ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, आपने फिर से इसके लिए, अगर इसमें बुलाए कि जब इसको dip किया गया है, तो जो frequency मूल रही है, वो क्या 11th harmonic है, तो यह क्या है f की value जो आएगी, 11 by 12, under root में, t dash इसको कर लेते हैं, यह मारा t dash है, t dash by mu, ओके, तो हमारी जो value आजाएगी, f, 11 upon 12, under root में, rho minus rho w, v, g, upon mu, यह हमारा हो गया equation number 2, अब हमारे पास क्या हो गया, दो equation हो गया, और उसने बोला है कि, यह जो दोनो values हैं, यह आपस में क्या है, resonance में है, frequency क्या है, resonance में है, ठीक है, तो हमारे पास यह दोनो values क्या करते है, equal कर लेते हैं, okay, from equation 1 and 2, okay, यह जो हमें equation given है, उनसे यह बोल रखा हुआ है, कि, यहाँ पर, initial हमारा क्या था, 10 upon 12, यह कि, अंडर root में, row, row upon में, यह row vg upon में, mu, इसकी value क्या हो जाएगी, 11 by 12, अंडर root में, row, sorry, यह था समिस्टिक हो गया है, यहाँ पर, तो हमारा क्या value आजाएगा, row minus, row w, vg upon में, mu, okay, यह value आजाएगी, तो अब हमारे पास क्या करेंगे, कि, यहाँ से अब देख सकते हैं, कि, यह 2l, और यह 2l क्या होगा, cancel out हो जाएगा, तो हमारे पास, जो overall value आएगी, वो क्या आएगी, 10 by 11 is equals to, अंडर root में, row minus, row of water, upon में, row, यह value आएगी, solve करने पर, ठीक है, इसे further क्या करते हैं, simplify करते हैं, अब क्या करते हैं, इसको square कर लेते हैं, ठीक है, तो square कर लेते हैं, both side, तो यह 100 हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, 121, इधर क्या हैगा, row minus, row of water, upon row, ओके, यह, अब हमें क्या करना है, यहाँ से, row की value calculate करना है, ठीक है, तो हमारे पास, जो value आजाएगी, वो कितनी आजाएगी, 100, row is equals to 121, row minus, row w, अब water के लिए हमारे क्या value होता है, water के लिए अगर gram में देखा जाएगी, तो 1 होता है, तो यह कितना जाएगा, 100, row, 1, 2, 1, इधर होगा, row minus 1, ओके, यहाँ पर माले essence, row of water क्या होता है, 1 gram per centimeter cube होता है, ठीक है, अब क्या करते हैं, इसको simplify करते हैं, तो यह कितना आएगा, यह row आजाएगा हमारे पास, 121, इधर आएगा, 100, row is equals to इसकी value क्या जाएगी, इस value को उधर बेज देंगे, तो यह कितना जाएगा, 121, minus कर लेंगे, तो कितना जाएगा, 21, row is equals to 121, और row क्या जाएगी, 121 by 21, इसको divide कर लेते हैं, तो finally हमारा जो material of wood है, वो कितना जाएगा, यह value आएगी हमारे पास, 5.76 gram per centimeter cube, तो हमारा जो material of wood आगया, वो कितना आगया, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, row is equals to 5.8 kg into 10 to the power 3, यह value आगी, into 10 to the power 3 kg per meter cube, यह आएगी क्या हमारे material, जो है wood दिया हुआ है, उसकी यह क्या आगई, density आगई, तो यह हमारा क्या है, final answer है, क्या हम